Hi everyone, welcome to Unacademy NEET Toppers. I am Diksha Kaushal, your chemistry educator. क्या हाल चाल सभी बच्चों का? I hope so बहुत ही बढ़िया हो गया आप सब एंड पूरे जोश में होगे, क्योंकि यार अभी सिर्फ पांच महीने रहते हैं और हमें बहुत ज्यादा मेहनत करनी है, दिन रात एक करना है। मुझे पता है ये जो वीडियो है ना, दो तीन कैटेगरी के बच्चे यहाँ पे देख रहे हैं। पहली कैटेगरी है जिन्होंने सारा सिलेबस कर लिया है, अभी उनको ये जानना है कि मैम कौन कौन से मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जो हम कर जाएं तो हमारे बढ़िया नंबर आ जाए, ताकि ये टॉपिक्स में हमें ज्यादा फोकस करना है, ठीक है। दूसरे उस कैटेगरी के बच्चे जिन्होंने अभी तक इतनी कुछ खास तैयारी चल नहीं रही है, वो भी बहुत ज्यादा पैनिक मोड में है कि मैम अभी क्या करें, आप हमें इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बता दो, हम वो वो टॉपिक्स पे फोकस कर लेते हैं, उन टॉपिक्स में इन पांच महीनों में मेहनत लगा देते हैं, जी जान मेहनत कर लेते हैं ताकि हमारा score 175 प्लस आ जाए। बिल्कुल सही बोल रही हूँ, अगर आप ये टॉपिक्स कर लेते हो पूरी शिद्दत से, ऐसे नहीं कि बस पढ़ के चले गए, पूरी शिद्दत से with practice, with previous year question, with NCERT questions, अगर आप पूरी शिद्दत से इन टॉपिक्स को करते हो, इन पे फोकस करते हो नेक्स्ट आने वाले पांच महीनों में विद रिवीजन, तो बेटा आपके 175 प्लस आ सकते हैं, ठीक है। अभी भी टाइम है, अभी भी बेटा कॉपी और पेन उठा लो और मेरे साथ बेटा हम यहाँ पे देखते हैं most most important topics of chemistry. सारी सेक्शंस की बात करेंगे। सबसे पहले बात कर रहे हैं फिजिकल chemistry की। तो यार फिजिकल chemistry में जिस तरीके से आपका सिलेबस दिया हुआ है ना neet का, उसी सेम पैटर्न में मैं आपको बता रही हूँ कौन कौन से टॉपिक्स इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट है। करके आपको सारे जाने चाहिए, लेकिन अगर आप पूछते हो मैम मोस्ट इंपॉर्टेंट कौन से हैं जो मैम करने ही करने हैं, जो छोड़ ही नहीं सकते, वो है ये वाले टॉपिक्स। ओके चलो, पहला आता है बेटा some basic concepts of chemistry. इसमें सबसे पहले आपको mole concept very very important बेटा, mole concept, number of moles के सारे के सारे फॉर्मूलाज। Then आपके पास आता है कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स, इसमें भी molarity, molality, normality, mole fraction very very important, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है मोलालिटी एंड मोलारिटी। इसमें तुम्हें एक भी कॉन्सेंट्रेशन टर्म नहीं छोड़ के जानी है। ये आपकी ट्वेल्थ क्लास के सोल्यूशन चैप्टर में फिर से रिपीट होती है, वहां पे भी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज बेटा तभी सॉल्व कर पाओगे अगर ये कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स तुम्हें अच्छे से आती होंगी, तो ये तो बेटा बिल्कुल भी स्किप करके तुम्हें नहीं जानी। उसके बाद बेटा limiting reagent and empirical formula, दो छोटे छोटे से बच्चा ये टॉपिक है, इनका एक पैटर्न है इन दोनों को सॉल्व करने का, ठीक है। इन दोनों को सॉल्व करने, ये रिलेटेड नहीं है किसी और से, ये किसी और क्वेश्चन से रिलेटेड नहीं है, लेकिन इन दोनों को सॉल्व करने का एक अलग तरीका है, बहुत सिंपल सा है। आप एक बार उस तरीके को देख लेना, उसके दो तीन क्वेश्चन सॉल्व कर लेना, ठीक है, ताकि पेपर में आता है, क्योंकि आए हुए हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में आता है तो बहुत ईजी है, आप इजीली इसको कर लोगे, राइट। उसके बाद बेटा आपके पास आता है नेक्स्ट एटॉमिक स्ट्रक्चर।
एटॉमिक स्ट्रक्चर में बेटा आपके पास वैसे तो नाइन्थ क्लास में जो स्टार्टिंग में आपने मॉडल्स करे थे वो इसके बिल्कुल स्टार्टिंग में आपको गिवन है, तो आपको वहां पे जाने की जरूरत नहीं है। वैसे तो ये चैप्टर बहुत बड़ा है, लेकिन अगर इसमें ऐसे ऐसे टॉपिक मैं बताऊं जो अगर आप कर जाओ तो आपका चैप्टर उतना ही करके जाओ तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो वो टॉपिक्स कौन से हैं, that are पहले तो बोहर मॉडल। बोहर मॉडल में बेटा इसके तीन फॉर्मूलाज होते हैं, वेलोसिटी का, एनर्जी का एंड then radius का। तीनों फॉर्मूलाज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके पोस्टुलेट्स एक बार ही पढ़ के चले जाना। फिर बच्चा आपके पास आता है नोड्स, है ना, नोड्स, रेडियल नोड्स क्या है, एंगुलर नोड्स क्या है, ओके, इसका फॉर्मूला क्या है, डायरेक्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट बच्चा आपके पास छोटा सा छोटा सा एक फॉर्मूला है, उसको बस अप्लाई कर देना, ये भी आपका हो जाएगा, ठीक है। टोटल नोड्स क्या होते हैं, रेडिकल प्लस एंगुलर। उसके बाद बेटा रूल्स, रूल्स माने जैसे कि बेटा पॉली एक्सक्लूजन प्रिंसिपल। अभी यार आपको एजर्शन रीजनिंग बेस्ड क्वेश्चन या कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, थ्योरेटिकल क्वेश्चन है, वो आएंगे रूल से। Pauli exclusion principle, Hund's rule क्या कहता है आपके पास, एंड ऑफबाउ प्रिंसिपल आपको क्या कहता है, ये सारे जो प्रिंसिपल्स हैं ये आपको क्या बोलते हैं, अपना क्या बोलते हैं, अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल, ठीक है। अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल क्या है, उसका फॉर्मूला क्या है, उसका फॉर्मूला भी बहुत सिंपल सा फॉर्मूला, उसमें वैल्यूज पुट करनी है अनसर्टेनिटी की, पोजीशन या वेलोसिटी, है ना, इनकी वैल्यूज आपसे पूछ ली जाती है। उसके बाद बेटा आपके पास आता है de Broglie wavelength. De Broglie wavelength, de Broglie wavelength क्यों इतना जरूरी है, क्योंकि यार इसमें ना डुअल नेचर के बारे में बताया गया। डुअल नेचर का डी ब्रोगली वेवलेंथ का छोटू सा फॉर्मूला है, एज इट इज बेटा सारी वैल्यूज गिवन होती है, एज इट इज क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाता है। उसके बाद बेटा आता है क्वांटम नंबर। अब यार ये थोड़ा सा समझने वाला कॉन्सेप्ट है, यहाँ पे ना सारे फॉर्मूला बेस्ड थे, ये सारे फॉर्मूला बेस्ड है, फॉर्मूला देख लोगे हो जाएगा क्वेश्चन। ये बेटा थोड़ा सा है कॉन्सेप्चुअल, यहाँ पे आपको चारों के चारों जितने आपके क्वांटम नंबर्स है एन एल एम एस, चारों के चारों क्वांटम नंबर्स की वैल्यूज पता होनी चाहिए, कौन कौन सी वैल्यूज यहाँ पे वैलिड है, ओके। ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट इसमें माना जाता है। एंगुलर मोमेंटम आपको कैसे निकालना है वो बहुत ज्यादा एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उसके बाद बेटा आपके पास आता है electron, electronic configuration. Electronic configuration यहां से नहीं पूछी जाएगी, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन तुम समझते यहां से हो कि फिल कैसे करनी है, लेकिन ये पूछा जाता है आपसे एक्सेप्शनल। वो एक्सेप्शनल आपका आता है मोस्टली डीएनएफ ब्लॉक में। डीएनएफ ब्लॉक में भी lanthanide, actinoid and D block की कुछ एक्सेप्शनल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, देन बेटा पी ब्लॉक की यहाँ पे एक्सेप्शनल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपसे पूछी जाती है। उसके बाद बेटा आता है केमिकल बॉन्डिंग।
केमिकल बॉन्डिंग में बच्चा जैसे फजान्स रूल है, फजान्स रूल्स हो गया, उसके बाद बेटा आ गया बॉन्ड पैरामीटर्स, है ना, बॉन्ड पैरामीटर्स। फजान रूल आपको कोवेलेंट करेक्टर बताता है, बॉन्ड पैरामीटर सारे, बॉन्ड लेंथ, बॉन्ड स्ट्रेंथ, सारे पैरामीटर्स इसके, ठीक है। केमिकल बॉन्डिंग वैसे तो आपका इनऑर्गेनिक का पार्ट है, लेकिन उन्होंने यहाँ पे फिजिकल में गिवन है, ठीक है। तो मैं फिजिकल में ही आपको डिस्कस कर रही हूँ, आपको सिर्फ टॉपिक से लेना देना कि टॉपिक्स कौन से करके जाने हैं। उसके बाद यार very very important VSEPR theory है ना, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है यार, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसकी शेप्स, इसकी हाइब्रिडाइजेशन आपसे पूछी जाती है वेस्पर थ्योरी में, ठीक है। और मजे की बात ये, अभी जब तुम पी ब्लॉक करोगे ना, पी ब्लॉक में ना तुम्हें सिर्फ ट्रेंड्स गिवन है, तुम्हें कहीं भी सिलेबस में ये नहीं मेंशन्ड कि वहां पे आपको कंपाउंड्स भी करके जाने हैं, लेकिन आपके एनसीईआरटी में कंपाउंड्स होते हैं। तो तुम क्या करो, अगर तुमने बेयर मिनिमम करके जाना है ना, तुम क्या करो कि जो वेस्पर थ्योरी की शेप्स है ना, तुम उन उन कंपाउंड्स की भी शेप करके चले जाओ जो आपके पी ब्लॉक के एनसीईआरटी में जो कंपाउंड्स गिवन है, अलग से इंपॉर्टेंट कंपाउंड्स गिवन है, जैसे बोरेक्स हो गया, इन सभी के स्ट्रक्चर्स आप देख के चले जाओ। और जो जो जैसे आपका जेनॉन के कौन कौन से कंपाउंड्स बनते हैं, उन सभी के स्ट्रक्चर्स देख के चले जाओ, उसकी हाइब्रिडाइजेशन देख के चले जाओ। फिर वो जो पी ब्लॉक के कंपाउंड्स होंगे ना, वो एग्जांपल्स हो जाएंगी आपकी केमिकल बॉन्डिंग की वेस्पर थ्योरी की। बात समझ में आ रही है? तो उसको बिल्कुल छोड़ के नहीं जाना, उसकी स्ट्रक्चर एंड हाइब्रिडाइजेशन आपको देख के जानी है। उसके बाद बेटा आता है एमओटी, है ना, मोटी। तो ये बेटा क्या है आपके पास, यहाँ पे आपसे पूछा जाता है पैरामैग्नेटिक कैरेक्टर एंड क्या ये कंपाउंड एग्जिस्ट करता है, क्या ये कंपाउंड एग्जिस्ट नहीं करता। इसकी अलग से बेटा कॉन्फ़िगरेशन फिल करते हो तो कैसे आप उसकी कॉन्फ़िगरेशन फिल करते हो, 14 से लोअर नंबर वालों की कैसे करते हो, हायर नंबर वालों की कैसे करते हो, कहां कहां पे कॉन्फ़िगरेशन चेंज हो जाती है, ठीक है, ये चीजें हैं यहाँ पे। Then बेटा आपके पास आता है केमिकल थर्मोडायनेमिक्स। थर्मोडायनेमिक्स में बच्चा आपके पास very very important first law. First law के यहाँ पे ना मोस्टली फॉर्मूलाज ही हैं, यहाँ पे फॉर्मूलाज ही हैं, सारे के सारे इसमें फॉर्मूलाज हैं, और ये थर्मोडायनेमिक्स तुम्हें हेल्प करने वाला है फिजिक्स, फिजिक्स में भी, ठीक है। फिजिक्स में भी थर्मोडायनेमिक्स आती है, सिर्फ साइन कन्वेंशन का डिफरेंस है। तो बच्चा ये आपको नहीं छोड़ के जाना है, क्योंकि आपके दो सब्जेक्ट के चैप्टर्स कवर हो रहे हैं, राइट। उसके बाद बेटा एंथैल्पी के बेसिस पे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कि पूरे के पूरे मॉलिक्यूल की एंथैल्पी बता दो, बॉन्ड एसोसिएशन एनर्जी क्या है, ये सारी चीजें वहां पे पूछी जाती है। उसके बाद बेटा हेसेस लॉ आता है, then Gibbs free energy, then entropy. बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं ये, सिंपल से इससे सीधा फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ओके, चलो नेक्स्ट बच्चा आपके पास आता है, कई बार तो ना ऑप्शन में चार फॉर्मूलाज दिए होते हैं मोस्टली, इसमें उसमें से कौन सा सही है वो टिक करना होता है, राइट, ठीक है, यही पूछा जाता है। उसके बाद बेटा आपके पास आता है सोल्यूशन।
अब ये सोल्यूशन में ना आधा काम तो तुम्हारा तभी हो जाता है जब तुम कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स कर लेते हो। तुमने कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स कर ली, उसके बाद यार तुम यहाँ पे जब कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज पढ़ने वाले हो ना, तुम्हें काफी ज्यादा इजी हो जाएगा। इसकी चार कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज है, वॉन्ट हॉफ फैक्टर के साथ ऐड करके वो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज कैसी बन जाती हैं, उनके बेसिस पे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। देन बेटा दूसरा जो आपके पास टॉपिक यहाँ से बनता है that is Raoult's law. Raoult's law में एप्लीकेशंस कि पॉजिटिव आइडियल सोल्यूशन कौन सा है, नॉन आइडियल सोल्यूशन कौन सा है, उसकी एग्जाम्पल्स कौन कौन सी है, उसकी कुछ एनसीईआरटी में एग्जाम्पल्स गिवन है, वो एग्जाम्पल्स देख के चले जाना। उसके बाद बेटा आपके पास आता है दिस क्वेश्चन, ये आपका 2023 का, ये मैंने क्यों डाला है एप्लीकेशन ऑफ हेनरीज लॉ, क्योंकि बेटा हीलियम के बेसिस पे आपसे क्वेश्चन पूछा गया असर्शन रीजनिंग, आई थिंक 2023 में पूछा गया। तो बच्चा ये भी आपको एनसीईआरटी में जाओगे ना तो तीन पॉइंट दिए हुए हैं वहां पे हेनरीज लॉ की एप्लीकेशन के, वो आपको देख के जाना है। ओके चलो, फिर आपके पास बेटा फर्दर आ जाता है केमिकल इक्विलिब्रियम। केमिकल इक्विलिब्रियम में बेटा बहुत सिंपल, यहाँ पे लॉ ऑफ, यहाँ पे ना आयनिक इक्विलिब्रियम थोड़ा सा ट्विस्टेड होता है, केमिकल तो काफी ज्यादा सिंपल है। Law of mass action and Le Chatelier principle बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, इस पे बेटा कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन आपका पूछा जाता है ली चार्टलियर प्रिंसिपल से, ठीक है। चलो उसके बाद बेटा आता है आयनिक इक्विलिब्रियम। आयनिक इक्विलिब्रियम में आपके बिल्कुल स्टार्टिंग में एसिड्स एंड बेसिक्स के बेसिस के कॉन्सेप्ट्स दिए हुए हैं कि ब्रॉन्स्टेड लॉरी कॉन्सेप्ट कौन सा है, लुईस बेसिस, लुईस एसिड्स कौन से हैं। तो बेटा उस बेसिस पे आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एसिड कौन, बेस कौन। देन बेटा पीएच एंड बफर सोल्यूशन क्या है, पीएच के बेसिस पे फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, पीएच के बेसिस पे फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। देन बेटा सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट क्या होता है, ये सारे ना इन सभी में जो फॉर्मूला लगते हैं वो आपके आयनिक इक्विलिब्रियम के एक ही फॉर्मूला है जो बहुत डिफरेंट वेराइटीज में यूज होता है, ठीक है। तो इसमें ना तुम्हें थोड़ी सी मेहनत ज्यादा करनी पड़ेगी, पहले ही तुम्हें बता देती हूँ। जब आप आयनिक इक्विलिब्रियम में आते हो ना, सिर्फ फॉर्मूला देख के आपसे फॉर्मूला सॉल्व नहीं होने वाला, फॉर्मूला देखोगे आपकी उसकी बहुत ज्यादा प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, उसके बाद जाके आपसे क्वेश्चन इसके सॉल्व होने शुरू होंगे। एंड प्रैक्टिस के लिए मैं आपको बोलती हूँ एनसीईआरटी, फिजिकल के लिए एनसीईआरटी, एंड अगर आप अभी की बात कर रहे हो NCERT and previous year questions अच्छे से कर जाओ, पहले ये तो करके देखो, एक दो बारी ये चीजें करो, फिर किसी रेफरेंस बुक पे जंप करना। अभी के लिए पांच महीने रहते हैं तो सिर्फ NCERT and previous year question कर जाना, स्पेशली फॉर आयनिक इक्विलिब्रियम, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद बेटा आपके पास आता है सॉल्ट्स, एंड यहाँ पे क्या है कि log and anti log, log and anti log तो यार तुम्हें सारी फिजिकल में बहुत ज्यादा काम आने वाला है, बहुत सिंपल होता है, लॉग निकालना एंटी लॉग निकालना, राइट। चलो उसके बाद नेक्स्ट बच्चा आपके पास आता है रिडॉक्स रिएक्शन एंड इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री। अब यार ये काफी एक दूसरे के साथ ना कनेक्टेड चैप्टर्स हैं। रिडॉक्स रिएक्शन में जैसे बैलेंसिंग आपको आनी चाहिए, जो लेटेस्ट पूछे गए वो बैलेंसिंग थे। 2000 में बैलेंसिंग के क्वेश्चन पूछे जाते थे, 1999 में लास्ट टाइम आया था। उसके बाद आई थिंक 2017 या 18 से, पता नहीं 19 से आपका आई थिंक 16 से शायद आपका बैलेंसिंग का क्वेश्चन फिर से पूछना शुरू हुआ है। लेटेस्ट अभी पाँच छः साल पहले ही बैलेंसिंग का क्वेश्चन दो तीन साल लगातार पूछा गया, ठीक है। तो आपका एक तो बैलेंसिंग छोड़ के नहीं जाना, ठीक है, बैलेंसिंग एक बार ही देख जाना, बाकी तो सारा ये इंटरकनेक्टेड है, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री से सारा इंटरकनेक्टेड है। आपका जो इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का बेस है वो बेटा रिडॉक्स रिएक्शन है। जैसे आपको oxidation number, oxidation state, N factor निकालना, ये सारी चीजें रिडॉक्स रिएक्शन में बता रखी हैं, जो कि बेटा आप यूज करते हो इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री। तो बेटा आपके फर्दर आती है इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज या रिएक्टिविटी सीरीज कौन सी होती है, कौन, किसकी रिडक्शन पावर ज्यादा है, कौन बढ़िया ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, कौन बेकार ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ये सारी चीजें, ठीक है, ओके। तो उसके बाद बेटा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, अभी देखो यहाँ पे न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाते हैं नर्न्स्ट इक्वेशन से, नर्न्स्ट इक्वेशन से पूछे जाते हैं, इतने भर भर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं ना इससे। और दूसरा आता है फैराडेज लॉ। फैराडेज लॉ भी फर्स्ट फैराडेज लॉ, जिसमें बच्चा वहां पे वेट का फॉर्मूला होता है कि आपका इसका हम वेट निकाल रहे हैं, इसका वेट निकालो, आपको ये भी क्वेश्चन आपको दिख जाएंगे पीवाईक्यूज में बहुत ज्यादा, ठीक है। फर्स्ट फैराडेज लॉ में बहुत ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सेकंड फैराडे लॉ भी एक बार देख जाना, उसमें एक दो क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे, लेकिन वो भी पूछा जाता है, ठीक है। ये अक्सर बच्चे नर्न्स्ट इक्वेशन करके चले जाते हैं, फैराडेज लॉ को बेचारे को इग्नोर करके चले जाते हैं। इसका बेटा वेट वाला क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है फर्स्ट लॉ के फॉर्मूला से, राइट। उसके बाद बेटा आपके पास आता है कंडक्टेंस। कंडक्टेंस का आपको पता है, जैसे कापा, कापा की वैल्यू है ना, आपके पास कंडक्टिविटी की वैल्यू पूछी जाती है, मोलर कंडक्टिविटी स्पेशली बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड बेटा नेक्स्ट आता है आपके पास कोली लॉ, है ना, कोलरॉश लॉ, कोलरॉश लॉ है ना, एकदम से पूरा तुम्हारे जीभ की योगा हो जाती है ये बोलते बोलते, राइट। सो ये आपका टंग ट्विस्टर है chemistry का, कोलरॉश लॉ, ठीक है। तो बच्चा ये वाला लॉ बहुत ज्यादा ही सिंपल है, कुछ ज्यादा ही सिंपल लॉ है ये, कुछ ज्यादा ही सिंपल लॉ है, लेकिन हाँ इसमें भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। मेरी पूछो तो नर्न्स्ट इक्वेशन, फैराडेज लॉ बेटा छोड़ के नहीं जाना, कंडक्टेंस, ये तीनों टॉपिक्स तो तुम्हारे छोड़ के ही नहीं जाने। उसके बाद करो तुम कॉल्स लॉ, उसके बाद बेटा बैलेंसिंग, उसके बाद रिएक्टिविटी सीरीज, ठीक है। ये जो आपके चार टॉपिक है ये तो कहीं नहीं गए। फिर बेटा ये भी कर लेना, बहुत सिंपल है, इसको पूरे एंड में देखना बैलेंसिंग को, ठीक है, बैलेंसिंग को एंड में देखना, एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है रिडॉक्स रिएक्शन में, ओके। नेक्स्ट बच्चा आपके पास आता है केमिकल काइनेटिक्स। केमिकल काइनेटिक्स बच्चा Again this is formula based. पहला तो आता है बेटा आपके पास रेट लॉ। अभी रेट लॉ में तुम्हें कंफ्यूज किया जाता है, rate law, rate of appearance, rate of disappearance, कहाँ पे आपको नंबर ऑफ मोल से डिवाइड करना है, कहाँ पे आपको नहीं करना, ये वाला चीज आपको डिफरेंस पता होना चाहिए। Then बेटा ऑर्डर एंड मॉलिकुलैरिटी में क्या डिफरेंस होता है। उसके बाद बेटा first zero, first and second order reaction के फॉर्मूलाज कौन कौन से होते हैं, टाइम पीरियड का क्या फॉर्मूला है, हाफ लाइफ पीरियड का क्या फॉर्मूला है। Then बेटा एक्टिवेशन एनर्जी का फॉर्मूला होता है, इसका एक एक्टिवेशन एनर्जी का एक ग्राफ होता है। कोलिजन थ्योरी के बेसिस पे आपको छोटी सी ये थ्योरी है, उसके बेसिस पे आपको कुछ फैक्टर्स है, एक छोटा सा इसका फॉर्मूला है। फॉर्मूला इसमें फॉर्मूला एज इट इज पूछा जाता है, ठीक है। इसमें तो फॉर्मूलाज में आपको वैल्यू पुट करने को बोल सकता है, इसमें फॉर्मूला एज इट इज पूछा जाता है कि आप बताओ इसमें इस फॉर्मूला में कौन सी चीज क्या रिप्रेजेंट करती है, जेड क्या रिप्रेजेंट करता है, पी क्या रिप्रेजेंट करता है, वैसे आपसे पूछा जा सकता है। ओके, ठीक है, चलो उसके बाद बेटा आता है इनऑर्गेनिक। इनऑर्गेनिक, अब यार मैं यहाँ से ना सिलेक्टेड टॉपिक्स तुम्हें बता रही हूँ, ठीक है, सिलेक्टेड टॉपिक्स। अगर तुम चाहते हो ना मैं पूरे सिलेबस में दस टॉपिक बता दूं तो फिर तुम यहाँ पे गलत हो, ठीक है, फिर तुम यहाँ पे गलत हो। सिलेक्टेड टॉपिक्स बता रही हूँ जो आपको छोड़ के नहीं जाने। यहाँ पे हम टारगेट कर रहे हैं 175 प्लस का, हम 50 प्लस का टारगेट नहीं कर रहे हैं। अगर 50 प्लस का टारगेट करना होता ना, मैं 10 टॉपिक यहाँ पे बता के चली जाती, ठीक है। हम टारगेट हमारा है यहाँ पे, तो लेवल भी बेटा यहाँ पे होना चाहिए, और उनके बीच में से कौन से टॉपिक रिपीटेडली पूछे जाते हैं वो मैं आपको यहाँ पे बता रही हूँ। तो बेटा इनऑर्गेनिक में आपका आता है पीरियोडिसिटी। पीरियोडिसिटी में देखो क्या क्या चीजें हैं। अब देखो यार, वैसे तो आईयूपीएसी नेमिंग से कभी क्वेश्चन पूछा नहीं गया था, लेकिन लेटेस्ट तीन चार साल पहले दो साल लगातार क्वेश्चन पूछा गया है। आईयूपीएसी नेमिंग अन नील इसका क्या मतलब होता है, और इसमें एक एक बार क्वेश्चन पूछा गया है, वो जो टेबल है ना उसका लॉरेंशियम करके, और इनके जो एक्चुअल नेम है आपको टेबल में जाके मिल जाएंगे। वैसे अगर छोड़ के जाना जा सकते हो क्योंकि रट्टाफिकेशन बहुत ज्यादा है, तो आप ना एक बारी अन नील इन सभी का नाम देख लेना, जीरो का क्या मतलब है, वन का क्या मतलब है, टू का, थ्री का, फोर का क्या मतलब है, और वहां से बहुत सिंपल है इसकी आईयूपीएसी नेमिंग करनी। अब जो इसके ऑलरेडी साइंटिस्ट के नेम के अकॉर्डिंग जो इनके नाम रखे गए हैं वो तुम्हें करने हैं कर लो, नहीं करने मत करो। एक बार इसका क्वेश्चन पूछा गया है, तुम्हारा मन है कुछ याद करने का कर सकते हो, अगर तुम रिस्क लेना चाहते हो तो छोड़ भी सकते हो, कोई बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। लेकिन आईयूपीएसी देख लेना क्योंकि फ्री के नंबर है, ईजी है, इजीली आप कर लोगे, राइट। उसके बाद बेटा आता है नेचर ऑफ ऑक्साइड। अभी देखो यार ये तो आपका पी ब्लॉक में भी बहुत ज्यादा आता है, ठीक है। नेचर ऑफ ऑक्साइड कौन सी बेस से कौन सी, ये वो सारी नेचर ऑफ ऑक्साइड, ये मैं आपको अलग से भी एक बार ही करवाऊंगी। एसिडिक कौन सी है, बेसिक कौन सी है, एम्फोटेरिक कौन सी है, न्यूट्रल कौन सी है, ठीक है। इसके बेसिस पे भी लास्ट फाइव ईयर्स में रिपीटेडली दो तीन क्वेश्चन पूछे गए। उसके बाद बेटा आता है आइसो इलेक्ट्रॉनिक। आइसो इलेक्ट्रॉनिक पे भी बेटा क्वेश्चन पूछा जाता है जिसमें सेम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, इसका साइज बताओ किसका छोटा किसका बड़ा, ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं।
Then बेटा आपके पास जनरल ट्रेंड्स पे कहीं पे ट्रेंड्स याद रखना इनऑर्गेनिक में जहां पे एक्सेप्शन आ जाती है ना वहां पे क्वेश्चन आ जाता है। तो ट्रेंड्स वो सारे इंपॉर्टेंट है जहां पे एक्सेप्शन आ जाती है, उसके पीछे रीजन क्या है उस एक्सेप्शन का वो भी आपको पता होना चाहिए। और ये ट्रेंड बेटा आपको भर भर के मिलेंगे पी ब्लॉक में। पी ब्लॉक में इतने ज्यादा एक्सेप्शनल ट्रेंड्स आपको मिलेंगे। तो देखो पहले तो आपको ट्रेंड्स करने हैं सारे जहां पे एक्सेप्शन आती है, जहां पे एक्सेप्शन, जनरल ट्रेंड आपको यहां से पता लग जाएगा, फिर आपको पता लगेगा कहां कहां पे एक्सेप्शन आती है, ठीक है। एक्सेप्शन वाले आपसे बेटा डायरेक्टली पूछे जाते हैं। उसके बाद बेटा anomalous behaviour of first element, पहला एलिमेंट क्यों हमेशा एक डिफरेंट बिहेवियर शो करता है हर एक ग्रुप में, पी ब्लॉक के हर एक ग्रुप में क्यों डिफरेंट बिहेवियर शो करता है। उसके बाद बेटा शेप्स एंड हाइब्रिडाइजेशन, मैंने आपको पहले भी बताया केमिकल बॉन्डिंग में जो आपके पास वेस्पर थ्योरी है उस थ्योरी को पी ब्लॉक में जहां तुम्हें दिख रहा है कि शेप्स एंड हाइब्रिडाइजेशन किसी मॉलिक्यूल में गिवन है वो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, चाहे आपके neet के सिलेबस में वो नहीं गिवन है कि आपको वो कंपाउंड्स करके जाने हैं, लेकिन वो इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि वहां पे आपके पास हाइब्रिडाइजेशन एंड शेप पूछी जा सकती है, ठीक है जी, ओके। चलो नेक्स्ट बच्चा आपके पास आता है D and F block. D and F block में बच्चा आपके पास है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, और जब मैं इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बोलती हूँ ना, electronic configuration of D elements and F elements, specially lanthanoids and actinoids, ये बेटा आपसे पूछी जाती है। कुछ कुछ यहाँ पे स्पेशली लेंथेनॉइड्स एंड एक्टिनॉइड्स की जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है वो आप सीधा से नहीं कर सकते हो, वो आपको कुछ कुछ चीजों की लर्न करनी पड़ती है, तो वो आपसे पूछी जा सकती है, राइट। अच्छा ट्रेंड्स बेटा अगेन एक्सेप्शनल हो गए। उसके बाद यार मैग्नेटिक मोमेंट है ना, मैग्नेटिक मोमेंट का फॉर्मूला क्या है वो आपको निकालनी आनी चाहिए अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स के अकॉर्डिंग। Then यहाँ पे बच्चा आपके पास आता है कैटलिस्ट की एप्लीकेशंस, कि कौन सा कैटलिस्ट, कौन सा ट्रांजिशन मेटल का कैटलिस्ट कौन कौन से प्रोसेसेस में यूज होता है, ठीक है। ये आपको पीवाईक्यूज में क्वेश्चन भी मिल जाएगा, आपकी एनसीईआरटी में एक अलग से सेक्शन भी है जहां पे ये गिवन है, ठीक है। बीच बीच में एनसीईआरटी की लाइंस में से ये गिवन है, तभी मैं बोलती हूँ इनऑर्गेनिक है ना जो एनसीईआरटी से करके जाना, एनसीईआरटी से करके जाना, सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन उठा के देख लेना, एनसीईआरटी में से ही आए हुए हैं, ठीक है। तो ये कैटलिस्ट वाला क्वेश्चन भी एनसीईआरटी में से ही पूछा गया है। उसके बाद बेटा आपके पास आता है डीडी ट्रांजिशन, ये बहुत ही स्टैंडर्ड क्वेश्चन है, इसका कलर का बहुत ही स्टैंडर्ड क्वेश्चन है। Then बच्चा आपके पास K M N O four and K two C R two O seven, ठीक है, आपके पास ये दोनों कंपाउंड्स के रिएक्शंस, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट। दोनों कंपाउंड्स के रिएक्शन, ये किसकी तरह ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह कैसे कैसे बिहेव करता है, किनको ये ऑक्सीडाइज कर देता है, कहां से कहां कन्वर्ट कर देता है, उसका ऑक्सीडेशन नंबर क्या होता है, ये सारी चीजें। एंड ज्यादा रिएक्शंस करने की जरूरत नहीं है, stick to NCERT for inorganic, NCERT से बाहर कहीं भी कुछ करने की जरूरत नहीं है। तुम एनसीईआरटी कर लो ना, वही बहुत बड़ी बात है। तुम पांच से छह बार अगर एनसीईआरटी कर जाते हो इनऑर्गेनिक chemistry की, तुम्हारे इनऑर्गेनिक में कोई नंबर नहीं काट सकता। सिर्फ पढ़नी नहीं है तुम्हें, एनसीईआरटी को समझना है, ठीक है। सिर्फ रीडिंग नहीं करनी है नॉवल की तरह, समझोगे, उसमें से क्वेश्चन खुद से बनाओगे और देखोगे हाँ इसका कहाँ आंसर आता है, कैसा आंसर आता है, कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तब बेटा बात बनेगी। एनसीईआरटी पढ़ने का वही सही तरीका होता है। उसके बाद बेटा आपके पास आता है कोऑर्डिनेशन कंपाउंड। अब यार कोऑर्डिनेशन कंपाउंड ये ना इनकी आ, इनका जो वेटेज है बहुत ज्यादा बढ़ गया है, ठीक है। इन चैप्टर्स का वेटेज बढ़ गया है क्योंकि आपके पास बहुत सारे चैप्टर्स डिलीट हो चुके हैं। तो यहाँ पे अगर मैं तुम्हें बोलूँ ना कि तुम ना एक सीएफटी अकेली कर जाओ या वीबीटी अकेली कर जाओ, ये गलत हो जाएगा तुम्हारे। तो हाँ यार तुम्हारे लिए आइसोमेरिज्म इसकी बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर मेजर इंपॉर्टेंस की बात करूँ तो वीबीटी एंड सीएफटी, उसके बाद बेटा आइसोमेरिज्म है, तीनों इंपॉर्टेंट। पहले वीबीटी करो, सीएफटी करो, आइसोमेरिज्म भी नहीं छोड़ के जा सकते, तीनों के तीनों इंपॉर्टेंट है, इसमें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है, ठीक है। इसकी वेटेज बेटा बढ़ जाती है, केमिकल बॉन्डिंग की वेटेज बढ़ गई है आपके पास, एंड then बच्चा आपके पास यहाँ पे केमिकल बॉन्डिंग की बच्चा वेटेज बढ़ गई है, एंड बेटा आपके पास यहाँ पे बढ़ गई है वेटेज कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स की, ठीक है, क्योंकि बहुत सारी चीजें यहाँ पे जा चुकी हैं, ठीक है जी। चलो ओके, तो बच्चा यहाँ पे आपके पास 55% ऑफ लगा हुआ है on NEET UG subscription for all those students who are still facing these troubles कि मैम क्या करें कैसे करें, हमें कंटेंट चाहिए, बढ़िया कंटेंट चाहिए। बेटा अभी हिट एंड ट्रायल का टाइम नहीं है, तभी इतने सारे टॉपिक्स तुम्हारे लिए क्यों लेके आई हूँ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट, ताकि भाई तुम इन्हीं पे फोकस करो। अभी तुम्हें और ज्यादा डायरेक्शनल पढ़ाई करनी है तो बेटा you should enroll to NEET UG subscription, जहां पे आपको ए वन ए वन सारा कंटेंट मिलने वाला है। 55% ऑफ बेटा अभी यहाँ पे लगा हुआ है, तो उसका जल्दी से फायदा उठा लो। 55% ऑफ है ना, बहुत ही बढ़िया ऑफर चल रहा है बेटा। कोड आपको लगा देना है दीक्षा, ठीक है, कोड लगा देना Diksha to avail this offer, avail करने के लिए 55% ऑफ को। ओके चलो, उसके बाद बेटा आपके पास आता है 2025 के बच्चों के लिए, जो अभी आपके भाई बंधु होंगे, जो बच्चा जूनियर्स होंगे, या अगर आप खुद ही इलेवेंथ क्लास में हो बेटा तो अभी एनरोल कर जाओ 2025 के लिए। अभी से अगर तैयारी शुरू करनी शुरू कर दोगे बेटा फिर बाद में प्रॉब्लम्स नहीं फेस करनी पड़ेंगी। फिर इस टाइम तक जब आने वाला होगा ना, पांच महीने रहते होंगे, तब इस टाइम तक तुम एकदम से सिर्फ और सिर्फ मॉक टेस्ट की तैयारी करोगे, क्योंकि तुम्हारा सारा सिलेबस बहुत ही बढ़िया तरीके से हो चुका होगा। ओके जी, चलो उसके बाद बेटा नेक्स्ट आपके पास आता है टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट। बेटा आपके पास है थर्टी टेस्ट सीरीज, जहां पे बेटा thirty question in fifteen minutes, पंद्रह मिनट में तीस question, daily practice for every subject. बेटा you should enroll to this, link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
अभी भी अगर तुम बहाने मार रहे हो मैम टाइम नहीं था, तो गलत चीज है, है ना। अब बहाने मारने का टाइम नहीं है बेटा, अभी इस टाइम पे अगर मेहनत नहीं करी तो हम सपने देख रहे हैं डॉक्टर बनने के, और तुम्हें पता है डॉक्टर की पढ़ाई भी इजी नहीं होती है। एमबीबीएस करना it's not an easy task, right. It takes a lot of courage, बहुत ज्यादा मेहनत करनी पड़ती है एमबीबीएस में भी, बहुत ज्यादा मेहनत करनी पड़ती है, दिन रात वहां भी एक करना पड़ेगा। तो ये अगर तुम यहाँ पे ही डर गए तो वहां पे जाके क्या करोगे, राइट right? तो अभी से बेटा एटलीस्ट अभी से तो यार दिन रात एक करके मेहनत करनी शुरू कर दो, क्योंकि किसी की जान बचाना, डॉक्टर बनना इजी काम नहीं होता है, ठीक है। It takes a lot of efforts, बहुत ज्यादा जान लगती है और वो तुम्हें अभी करनी ही चाहिए। तो बेटा जल्दी से प्रैक्टिस करनी शुरू कर दो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की। देखो लास्ट टेन ईयर्स के PYQs totally free of cost for your practice. अभी भी अगर फायदा नहीं उठा रहे तो बेटा कब उठाओगे फिर फायदा, ये बताओ फिर कब करेंगे? अगर अभी नहीं जागो ग्राहक जागो, अगर अभी नहीं जागे तो बेटा आगे जाके फिर क्या करेंगे हम, ठीक है, ओके चलो। Then बच्चा आपके पास आता है मैम की फेवरेट ऑर्गेनिक chemistry. वैसे तो तीनों ही फेवरेट है, लेकिन इस पे थोड़ा सा दिल ज्यादा मेहरबान है, ठीक है। तो देखो बच्चा ऑर्गेनिक chemistry की अगर बात करूं, तुम्हें पता है ऑर्गेनिक chemistry सभी बच्चों को ऐसा डर लगता है ऑर्गेनिक chemistry से। तो यार ऑर्गेनिक chemistry यार बहुत ईजी होती है, ठीक है, बस ये बहुत ज्यादा इंटरकनेक्टेड होती है, ठीक है, इंटरकनेक्टेड है, जैसे म्यूचुअल फ्रेंड्स होते हैं ना, वैसे बेटा ये सारी की सारी इंटरकनेक्टेड है। तो इसकी बेस्ट अप्रोच क्या रहती है, मैंने दोनों की अप्रोच बता दी। फिजिकल बेटा आप पहले चाहे वन शॉट देख लेना, चाहे सीधा फॉर्मूला थोड़ी बहुत इसकी रीडिंग कर लेना अपने नोट्स की, फिर बेटा practice practice practice. Inorganic बेटा मांगती है एनसीईआरटी को अच्छे से करके जाओ, एनसीईआरटी के हर एक लाइन को अच्छे से करके जाओ। ऑर्गेनिक बेटा मांगती है कि तुम सारी चीजों को अच्छे से करके जाओ, तुम इसमें कुछ भी छोड़ के नहीं जा सकते। अब देखो तुम्हारे पास क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं, तो बेटा सबसे पहले तो जीओसी में तुम कुछ भी छोड़ के नहीं जा सकते। जीओसी में बेटा आईयूपीएसी नेमिंग करनी ही करनी है, मेरा तीन घंटे का लेक्चर है, आपको दिख जाएगा। इलेक्ट्रॉन डिस्प्लेसमेंट इफेक्ट बेटा ये सारा मैंने कवर करवा दिया है, आपको प्लेलिस्ट दिख जाएगी। यहाँ पे चौदह लेक्चर्स हैं इसके, चौदह के चौदह आपको करने ही करने, इसमें कोई if and but नहीं है, ठीक है, क्योंकि ये सारी चीजें आप ही आगे आने वाली सारी ऑर्गेनिक में ना अप्लाई होने वाला है। तो यहाँ से अगर मैं कोई टॉपिक तुम्हें छुड़वाऊंगी ना तो गलत हो जाएगा फिर, ठीक है। इलेक्ट्रॉन डिस्प्लेसमेंट इफेक्ट सारे के सारे आपको करने हैं, क्योंकि वहीं से बेटा आपके एसिडिक एंड बेसिक स्ट्रेंथ के क्वेश्चंस बनने वाले हैं। स्टेबिलिटी ऑफ इंटरमीडिएट्स बेटा यहीं से बनने वाली है, ओके। उसके बाद बेटा आइसोमेरिज्म आती है। आइसोमेरिज्म में बेटा आपको करने हैं, वैसे तो सारी आइसोमेरिज्म एक बार ही देख लेना, लेकिन अगर आप पूछते हो कि मैम इसमें इंपॉर्टेंट क्या है, इंपॉर्टेंट है बेटा इसमें टॉटोमेरिज्म एंड कन्फर्मर्स, ठीक है। ये बेटा आपका जो पहले दस साल पहले वाला ट्रेंड था जहां पे टॉटोमेरिज्म, पहले तो बेटा आपसे सिंपल पूछा जाता था कि नंबर ऑफ आइसोमर बता दो, फिर बेटा आए वो टॉटोमेरिज्म पे, फिर बेटा वो कन्फर्मर्स पूछना शुरू कर दिया, ठीक है जी। तो हो सकता है अभी वो R L R and S configuration, D N L configuration, geometrical isomerism पे ज्यादा फोकस करें, बट आपको ये भी छोड़ के नहीं जाना, टॉटोमेरिज्म एंड कन्फर्मर्स आपसे पूछे गए हैं लास्ट ईयर्स में, ओके। देन बच्चा प्योरिफिकेशन में काफी सारे बच्चे मैम इसका क्या करें, क्या ये सारा करना है, नहीं करना, ठीक है तुम एक काम करो पहले जीओसी कर लो, उसके बाद इसे छोड़ देना, उसके बाद बेटा ये सारा करो, ठीक है। ये बताती हूँ इसमें चाहे अगर तुम्हें छोड़ के ही जाना है, तुम्हारा नहीं मन करा, तुम्हारा मन है मैम टाइम कम है, अभी टाइम कम में क्या करें, करना तुम्हें सारा चाहिए, लेकिन अगर तुम चाहते हो कि मैम इसमें एक दो टॉपिक बता दो, तो बेटा एक तो लसांजेस टेस्ट कर लेना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। उसके बाद बेटा ये कजेडाल टेस्ट है ना, इसका भी प्रोनाउंसिएशन हमें समझ में नहीं आ रही, हम इसको काजोल टेस्ट बोल देते हैं, ठीक है, काजोल टेस्ट बोल देते हैं हम, ऐसे ही बेटा अपनी तरफ से नाम रख देते होते हैं इनके, तो इसको हम काजोल टेस्ट बोल देते हैं, ठीक है। Lasange's test very very important, ये आपके प्रैक्टिकल chemistry में भी गिवन है, जो आपको एक नया यूनिट ऐड हुआ है ना, वहां पे भी बेटा लसांजेस टेस्ट आपको गिवन है, तो एक्सपेक्टेड है इससे डेफिनेटली क्वेश्चन आने वाला है, ठीक है। मेरे को ऐसा लगता है कि इसमें क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा लसांजेस टेस्ट में, तो ये जरूर से करके जाना। उसके बाद बेटा आपके पास आता है हाइड्रोकार्बन। हाइड्रोकार्बन में बच्चा आपके पास एक तो हैलोजिनेशन, अब ना जब मैं तुम्हें बता रही हूँ हैलोजिन हाइड्रोकार्बन बात कर लो, हैलोजन की बात कर लो, अल्कोहल फिनॉल ईथर की बात कर लो, अल्कोहल नहीं अल्कोहल की बात कर रही हूँ, हाँ, एल्डिहाइड कीटोन कार्बोक्सिलिक एसिड की बात कर लो, अमीन्स की बात कर लो, जितने भी यार फंक्शनल ग्रुप है सभी में मैं बोलूं चाहे ना बोलूं, नेमिंग रिएक्शन जो मैंने करवाए थे ना लास्ट तीन दिन मैंने आपको करवाए थे, तीन दिन की बेटा सीरीज चली थी जिसमें मैंने डिस्टिंग्विश टेस्ट करवाए थे, naming reaction most most important मैंने आपको करवा दिए थे, वो आपको बेटा करने ही करने हैं। जहां पे यहाँ पे मैंने लिखे नहीं हुए हैं सारे के सारे, लेकिन वो जितने मैंने कराए हैं अराउंड सिक्सटी टू सेवेंटी मैंने रिएक्शंस करवाए हैं, वो सारे के सारे इंपॉर्टेंट है, उसमें कोई एक भी नहीं है जो मैं बोलूं इंपॉर्टेंट नहीं है। उन सभी में से बेटा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, डायरेक्टली क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो अगर तुम जीओसी करते हो उसके बाद नेमिंग रिएक्शन कर जाते हो, डिस्टिंग्विश टेस्ट कर जाते हो, तो बेटा तुम्हारा आधा काम तो वहीं पे हो जाता है। उसके बाद हमें हर एक नेमिंग रिएक्शन का इंटरमीडिएट कैसा होता है, उसके अंदर कैसे क्वेश्चन, अगर घुमा के क्वेश्चन पूछा गया है वो कैसे पूछा जाता है, इसके लिए बेटा आपको डिटेल में सारे चैप्टर्स करने पड़ेंगे, राइट। तो डिटेल में बेटा चैप्टर्स करोगे, मैकेनिज्म देखोगे तो आपको साथ साथ में समझ में आ जाएगा कि कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अब देखो यार आपके पास हैलोजिनेशन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्लोरीनेशन एंड ब्रोमिनेशन पे क्वेश्चन आता है। उसके बाद बेटा ओजोनोलिसिस में तो बहुत ही ज्यादा भर भर के क्वेश्चन आता है, बहुत इजी है, बहुत ज्यादा पूछा जाता है। उसके बाद बेटा आता है aromatic hydrocarbon, again very very important, इससे भी बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है, ओके। देन बेटा आपके पास हैलोजन कंपाउंड्स की बात करें।
इसमें ऑप्टिकल एक्टिविटी आपको छोड़ के नहीं जानी। S N one S N two reaction, कौन सा एस एन वन देगा, कौन सा एस एन टू देगा, प्राइमरी कौन सा देगा, सेकेंडरी कौन सा देगा, टर्शरी कौन सा देगा, ये सारी चीजें बेटा आपको S N one S N two के रिलेटेड पता होनी चाहिए। यहाँ पे ऑप्टिकल एक्टिविटी आती है जो मैंने आपको जीओसी में करवा दी थी, ठीक है। रेसमिक मिक्सचर क्या होता है, एनैंशियोमर क्या होते हैं, डाइस्टीरियोमर्स क्या होते हैं, ये सारी चीजें बच्चा हमने जीओसी में ही कर ली थी, जो कि यहाँ पे फिर से रिपीट होगी, राइट। अच्छा, उसके बाद बेटा आपके पास आता है alcohol phenol and ether. Alcohol phenol and ether में बच्चा एसिडिटी, एसिडिटी के बेसिस पे जैसे आपको अल्कोहल फिनॉल एंड ईथर में एसिडिक स्ट्रेंथ आपको बतानी होती है, कौन सा सबसे ज्यादा एसिडिक कम एसिडिक, वो क्वेश्चन। देन बेटा डिस्टिंग्विशिंग फैक्टर्स जैसे कि लुकास टेस्ट हो गया, उसके बाद बेटा ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के बेसिस पे, देन क्यूमीन प्रोसेस, ये कुछ क्वेश्चंस हैं जो आपसे रिपीटेडली पूछे जाते हैं। अपार्ट फ्रॉम नेमिंग रिएक्शंस, और भी बहुत सारे रिएक्शंस हैं जो मैं आपको करवाऊंगी, ठीक है। इसमें हर एक चीज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है बेटा, क्योंकि यहाँ पे सीक्वेंशियल कन्वर्जन्स पूछी जाती हैं, ठीक है। एक सीक्वेंस में नेमिंग रिएक्शन आपको तीन चार कन्वर्जन दे देगा, ए बी और सी प्रोडक्ट बता दो, अच्छा ए से बी बना, बी से सी बना, बता दो सी क्या है, ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इसके लिए आपको इसको बहुत अच्छे से स्टडी करना पड़ता है और चांसेस आर कि वो सारे क्वेश्चन आपसे नेमिंग रिएक्शन के थ्रू ही पूछे जाते हैं। ओके, चलो उसके बाद बेटा आता है आपके पास aldehyde ketone and carboxylic acid. इसमें बेटा aldol condensation, Cannizzaro, cross Cannizzaro, intermolecular Cannizzaro, सारी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद बेटा आपके पास एनसीईआरटी में एक टेबल है जिसमें NH2Z इस टाइप के रिएक्शन आपको गिवन है, आपके पास सेमी कार्बाइड कब बनता है, ये सारे आपके पास बेटा रिएक्शन गिवन है, ये भी आपसे पूछे जाते हैं। देन बेटा ये बहुत छोटे छोटे से दो टेस्ट है, टॉलेंस रिएजेंट, फेलिंग टेस्ट, ये भी मैंने आपको डिस्टिंग्विश टेस्ट में करवा दिए थे, ठीक है, ये भी मैंने आपको करवा दिए थे। अब आपके पास बेटा आगे आता है अमीन्स का। अमीन्स में यार जो आपसे कॉन्टिन्यूसली रिपीटेडली पूछा जाता है that is Hinsberg test. Hinsberg test आपसे पूछा जाता है। Nitrous test, nitrous acid test बेटा one degree, two degree, three degree amine को कैसे सेपरेट करते हैं, क्या क्या इनके रिजल्ट आते हैं, ये दो टेस्ट बेटा रिपीटेडली पूछे गए हैं। उसके बाद बेटा कार्बाइल अमीन टेस्ट भी होता है जो आइसोसाइनाइड बनाता है ओनली फॉर प्राइमरी, वो भी आपसे, वो रिएक्शन इटसेल्फ बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, देन बच्चा आपके पास बेसिसिटी का यहाँ पे पूछा जाता है। अब ये भी मैंने आपको ना जीओसी में कवर करवा दिया था, बेसिसिटी एसिडिटी जीओसी में कवर करवा दी थी कि लोन पेयर की अवेलेबिलिटी पे डिपेंड करता है। ये बेटा बेसिसिटी के क्वेश्चन आपसे अमीन में पूछे जाते हैं। देन बेटा डाइजोनियम सॉल्ट कैसे बनता है एंड एजोडाई किस किस कलर की बनती है। आपके पास तीन एजोडाइज हैं, मेनली चार एजोडाइज हैं, वो चारों की चारों एजोडाइज कैसे बनती है और उनका कलर क्या होता है और उनका फॉर्मूला क्या होता है, उनका स्ट्रक्चर क्या होता है, वो चीज, राइट। देन बेटा आपके पास आता है बायोमोलिक्यूल्स। बायोमोलिक्यूल्स में अब यार पूछा जाता है आपसे।
वैसे तो ना ये सारा का सारा चैप्टर आपको अच्छे से करना चाहिए, क्योंकि आपकी आई थिंक बायो में भी बायोमोलिक्यूल्स है, correct me if I am wrong, आपकी बायो में भी बायोमोलिक्यूल्स है आई गेस, राइट। और यार ये जो है ना आपको करने में मजा भी आने वाला है, क्योंकि ये बायो वाले स्टूडेंट्स का काफी फेवरेट हो सकता है, क्योंकि यार इसमें ना आपसे एक तो ना जो क्वेश्चन है बायो से रिलेटेड वो बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं, जैसे डेफिशिएंसी क्या है, प्रोटीन, ये वो जो थ्योरेटिकल बेस्ड क्वेश्चन है, या इसके स्ट्रक्चरल बेस्ड क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं कार्बोहाइड्रेट्स या प्रोटीन से, राइट। इसके स्ट्रक्चरल बेस्ड क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाएंगे। जो थ्योरेटिकल क्वेश्चन है जैसे डेफिशिएंसी होगी बायोमोलिक्यूल्स के, आरएनए, डीएनए, ये सारी चीजें जो बायो वाले बच्चों को बहुत अच्छे से आती होती हैं, तो बेटा ये वाले क्वेश्चन आपको नहीं छोड़ के जाने। तो मेरे अकॉर्डिंग ये तो अच्छे से कर ही जाना, क्योंकि यार पॉलीमर जा चुका है, chemistry इन एवरीडे लाइफ जा चुका है, तो थ्योरेटिकल क्वेश्चन तो यहीं से बनेंगे ना। अगर उनको कुछ बायो टाइप का क्वेश्चन पूछना है तो वो यहीं से पूछेंगे, राइट। ओके चलो, तो ये सारा बेटा आपका था कि आपको कैसे कैसे कौन कौन से टॉपिक्स पे फोकस करना है। तो ये सारे टॉपिक्स आपको बिल्कुल भी छोड़ के नहीं जाने। मुझे पता अभी आधे बच्चे ना होंगे कहीं बीच में जो लिखेंगे मैम आपने तो सारा ही सिलेबस बता दिया है। तो मुझे यार इतनी बात बताओ कि टारगेट क्या कर रहे हो, 175 प्लस। अभी उसमें से कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जो बच्चे बहुत शिद्दत से करते हैं, वो वो टॉपिक से क्वेश्चंस नहीं पूछे जाते। तो हर एक चैप्टर में अगर आप एक चैप्टर का टारगेट लेते हो कि मेरे को ये चैप्टर दो दिन में कंप्लीट करना है, तो आपको उस चैप्टर में से कौन कौन से टॉपिक्स पूरे अच्छे से कवर करने हैं, उसमें एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ना। वो टॉपिक्स बेटा मैंने आपको बता दिए हैं। इन टॉपिक्स के बिना बेटा आप neet नहीं कर सकते, इट्स नॉट पॉसिबल कि आप इनको छोड़ के चले जाओ। And along with this I am again saying, मैंने यहाँ पे नेमिंग रिएक्शंस नहीं लिखे हैं। नेमिंग रिएक्शन, हर एक नेमिंग रिएक्शन आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड बेटा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको जरूर करके जाना है, लास्ट एटलीस्ट थर्टी ईयर्स के तो बीस साल के तो कर ही जाना, थर्टी ईयर्स के भी बेटा कर ही लेना प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, क्योंकि आपसे उसी के आसपास के क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं, थोड़ा बहुत मोल्ड करके। ओके देन बच्चा ध्यान रखना अपना। एंड अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है लाइक करना, कमेंट करना। See you soon, take care.